hello guys, आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे oneplus की तरफ से जल्द लॉन्च होने वाले एक और न्यू flagship 5G smartphone की। और ये स्मार्टफोन चाइना मार्केट के अंदर 4 दिसंबर को ऑफिशियल लॉन्च होने जा रहा है। हम बात कर रहे हैं oneplus 12 5G smartphone की। ये स्मार्टफोन आपको जल्द ही इंडिया में भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे oneplus 12 5G smartphone के कंफर्म स्पेसिफिकेशन, एक्सपेक्टेड प्राइस और बात करेंगे ये स्मार्टफोन आपको कब तक देखने को मिलेगा इंडियन मार्केट के अंदर। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं फ़ोन के फर्स्ट लुक एंड डिज़ाइन की। तो फर्स्ट लुक लीक हो चुके हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। यहाँ पर आपको डिज़ाइन एंड लुक के अंदर कोई भी शिकायत नहीं आने वाली। अगर बात करें यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी की, तो मिडिल का मेटल का फ्रेम देखने को मिलेगा, वुडन टच स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा आपको पैनल बैक के अंदर, और फ्रंट में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन देखने को मिलने वाली है। तो बिल्ड क्वालिटी भी टॉप लेवल की मिलने वाली है, बिल्ड क्वालिटी से भी आपको शिकायत नहीं आएगी। बात करेंगे फ़ोन के डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले मिलेगी आपको 6.82 इंचेस की एक 2K resolution के साथ एक OLED AMOLED display, और यहाँ पर आपको डिस्प्ले मिलेगी मैट ए प्लस वाली रेटिंग के साथ, यानी कि डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी औसम देखने को मिलने वाली है। व्यू एंगल काफ़ी कमाल के मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको कोई भी शिकायत नहीं आएगी डिस्प्ले के मामले में, क्योंकि यहाँ पर आपको एच डी आर टेन प्लस की सर्टिफिकेशन मिल जाएगी, वाइड वन एल वन की सर्टिफिकेशन मिल जाएगी। अगर बात करें ब्राइटनेस की, तो यहाँ पर मिलेगी आपको 2600 निट्स की मैक्सिमम पीक ब्राइटनेस, यानी कि इंडोर आउटडोर विजिबिलिटी काफ़ी बढ़िया मिलने वाली है। डिस्प्ले में आपको ब्राइटनेस के मामले में कहीं तक भी कोई शिकायत नहीं आएगी। अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर की सपोर्ट और फेस अनलॉक की सिक्योरिटी देखने को मिलेगी oneplus 12 5G smartphone के अंदर। लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन 14 के साथ लॉन्च किया जाएगा और ऑक्सीजन OS 14 पर ये रन करने वाला है oneplus 12 5G smartphone, यानी कि आपको ऑपरेटिंग में भी ज़्यादा शिकायत नहीं आने वाली। तो दोस्तों, अब बात करते हैं फ़ोन के मेन पार्ट यानी कि इसकी परफॉर्मेंस की। बट उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। flagship लेवल की आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी क्वालकॉम की powerful gaming chipset Qualcomm snapdrangon 8 generation 3 वाली एक flagship पावरफुल गेमिंग चिपसेट देखने को मिलेगी, जहां पर आपको 3.35 गीगाहर्ट्ज़ की मैक्सिमम पीक क्लॉक स्पीड देखने को मिलने वाली है, यानी कि परफॉर्मेंस का सेगमेंट काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिलेगा। पबजी फ्री फायर का मजा काफ़ी तकड़ा लेने वाले हैं, यहां पर आपको गेमिंग में शिकायत नहीं आएगी। L P D D R five X version वाली रैम और U F S four point zero version वाली स्टोरेज सपोर्ट देखने को मिलेगी हायर वेरिएंट के अंदर, यानी कि परफॉर्मेंस का सेगमेंट काफ़ी तकड़ा होने वाला है, तो यहाँ पर आप बेफिक्र। सो गाइस, अब बात करते हैं फ़ोन के कैमरा सेटअप की। तो यहाँ पर आपको ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप ही देखने को मिलेगा। 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर होगा विद OIS की सपोर्ट देखने को मिलेगी। सोनी का I M X nine six six वाला यहाँ पर सेंसर देखने को मिलेगा, यानी कि काफ़ी तकड़े इमेज देखने को मिलने वाली है। एंड 50 मेगापिक्सल का I M X five eight one zero वाला अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा देखने को मिलेगा। एंड 64 मेगापिक्सल का यहाँ पर पेरिस्कोप यानी कि टेलीफोटो कैमरा देखने को मिलने वाला है।
जहां पर आप 8K में 4K में वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। ओवरऑल कैमरा सेटअप काफ़ी तकड़ा मिलने वाला है, यहाँ पर आपको कैमरे से शिकायत नहीं आएगी। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो यहाँ पर आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, जहाँ पर आप 4K वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। ओवरऑल फ़ोन का कैमरा काफ़ी अच्छा मिलने वाला है, कैमरे से आपको कहीं तक भी कोई शिकायत नहीं मिलेगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं फ़ोन के अलर्ट स्लाइडर की। तो जी हाँ, आपको अलर्ट स्लाइडर भी देखने को मिलेगा इस फ़ोन के अंदर। बात करेंगे फ़ोन के बैटरी बैकअप की तो 5400 एम एच की बैटरी मिलेगी और बैटरी को चार्ज करने के लिए 100 वाट वायर चार्जिंग की support and 50 watt wireless charging की सपोर्ट देखने को मिलेगी एंड USB 3.2 वाला पोर्ट इसके अंदर देखने को मिलेगा आपको चार्जिंग के लिए। बात करते हैं कलर ऑप्शन की। तीन कलर ऑप्शन में देखने को मिलेगा white, rock black and evergreen. तीन कलर ऑप्शन होने वाले हैं, तीनों के तीनों बढ़िया होंगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं फ़ोन के प्राइसिंग की। तो एक्सपेक्टेड है ये स्मार्टफोन आपको 45,000 अबोव ही देखने को मिलेगा इंडियन मार्केट के अंदर। चाइना में 4 दिसंबर को लॉन्च किया जाएगा, इंडिया में दिसंबर के एंड तक लॉन्च किया जाएगा। सो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही, कल फिर मिलेगी एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you watching this video. जय हिंद।